लखिमपुर हिंसा के मुख्यारोपियों केंद्री गिरी राजमंत्री आशीश अजय मिश्रा की बेटे आशीश मिश्रा की पुलिस रिमांड की अरजी पर आज होगी सुनवाई केस की जाच कर रही असाइटी आशीश को रिमांड पर लेकर करना चाहती है पूछताच शनिवार को 12 घंटे की पूछताच के बाद आशीश को गरफतार किया गया था आशीश को 14 दिन की नयाएक हिरासत में भेजा गया था लखिमपूर कांड को लेकर डेमज कंट्रोल में जुटी बीजेपी यूपी बीजेपी अध्यक्ष सुतंतर देव सिंग ने दीग पार्टी कारकरताओं को नसीहत कहा नेतागीरी का मतलब लूटने नहीं आये है ना पॉर्चूनर से किसी को कुछलने आये बोट मिलेगा त महारास्ट में सत्ता रोड गटबंधन का महारास्ट बंद का मिला जुला असार अगारी के सयोगी दलों शिव सेना, एन्सीपी और कॉंग्रेस तीनों ने इसको पूरा समर्थन दिया है बंद आधी रात से ही शुरू हो चुका है, हलाकि महारास्ट सरकार ने साफ कर दिया है कि अतिया आवश्यक सेवाएं चालू रहेंगी, इनका बंद पर कोई असर नहीं होगा अलाकि अगारी के राज्य बंद का डिटेल ट्रेडर्स एस्चोसियेशन ने विरोध किया है, एस्चोसियेशन का कहना है कि पिछले 18 महीने से जारी, लॉकडाउन से उन्हें पहले ही बहुत नुक्सान हो चुका है, अब त्योहार के मौसम में इस तरह का बंद ठीक नहीं सरस्त्र एकाईयों के 400 जवानों की तैनाती की गई, कॉंग्रेस महासचिप प्रियंका गांधी ने वरण रसी रैली में कहा कि सोनभद्र, उन्नाओ, हांथरस और लखिमपुर की पीडितों ने नयाय मांगा लेकिन सरकार सो उमीद नहीं है, गिरी राज्य मंत्री के बेटे ने छे लोगों को अपनी गाड़ी से कुचल दिया, सरकार पूरी थरह से मंत्री और बेटे को बचाने में लगी है, लखिमपुर कांड के सभी आरोपियों की ग्रफतारी और केंद्री गिरी राज्य मंत्री अजय मिश्रा की बर्खास्की की मांग को लेकर आज देश भर मे मौन निवरत, कारिक्रम का आयुजन करेगी कॉंग्रेस, सभी राज्यों में राजभवनों के बाहर कॉंग्रेस नेता खटे होकर मौन रखे ए आए माया मध्यक्ष असुद्दीन वैसी ने पूछा आशीश की जगे उनका नाम अतीक होता तो क्या उसके घर पर बुल्डोजर नहीं चड़ जाता वैसी ने कहा कि अजय मिश्रा का तालुक उची जात से इसलिए उसको मोदी ने नहीं हटाया किसान नेता राकेश टिकेत ने कहा कि किंद्री मंत्री अजय मिश्रा को भी गरफ़तार किया जाए क्योंकि वह भी 120 BKR रूपी है टिकेत ने कहा कि वह जाज को प्रभावित कर रहा है ऐसे में उसे तुरंद प्रभाव से बर्खास किया जाए किसान संगठनों के अलान को देखते हुए योगी सरकार ने उन इलाकों में अलर्ट जारी किया है जहां गड़बड़ी हो सकती है रविवार को मुख्यमंति के घरुई बैठक के बाद ये फैसला हुआ इन इलाकों में 20 IPS अफसरों की ड्यूटी लगाई गई जम्मू कश्मीर के बांधी पोरा एनंतनाग में सुरक्षा बलों की बड़ी कामियावी अनंतनाग और बांधी पोरा में एक एक आतंकी धेर बांधी पोरा में मारा गया लशकर का आतंकी इम्तियाज हमद डार हाल में हुई घटनाओं में शामिल था सुरक्षाबलों की हिरासत में 700 से ज़्यादा लोग कश्मीर से पकड़ेगा संदिग्दों से पूछताच में बड़ा खुलासा ISI की कश्मीर में बड़े पैमाने पातंक फैलाने की साजिश कई बड़े धार्मे को स्थानी नेता आतंकियों की निशाने पर है प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी आज वीडियो कॉन्फरेंसिंग के माध्यम से भारती अंत्रिक्ष संग का सुभारम करेंगे इस मौके पर वो अंत्रिक्ष उद्योग के प्रतिनिद्यों के साथ बातचीत भी करेंगे देश के तमाम राज्यों में बजली संकट पर रुजा मंत्री आरकिस सिंग का बयान कहा नहीं है बजली का कोई संकट जितनी मांग है उस हिसाब से हो रही आपूर्ती बजली संकट पर लोगों को गुमरह किया जा रहा है देश में कोईले का परयाप्त मात्रा में स्टॉक है बजली घरों को कोईले की सप्लाई पर कोईला मंत्री पहलात पटेल ने कहा मौजूदा समय में कोईला अपूर्ती अपने सरवोचिस्तर पर है जिससे आने वाले दिनों में बढ़ेगा पावर प्रांट का पोल स्टॉक पूर्जा मंत्री के बयान पर दिल्ली के डिप्टी सीम मनीश सुधिया ने कहा कि केंद्र के मंत्री के तौर पर जिमेदारा रवईया अपना रहे है आखें बंद करने से कोईला संकट समाप्त नहीं होगा ओक्सियन संकट के समय भी सरकार ने यहीं किया बिजली संकट को लेकर दिल्ली सरकार ने दो दिन पहले कहा था कि सिर्फ एक दिन के लिए कोईला बचा है सीम के जिरिवार ने पीम को छिठी लिखकर दखल देने की मांग की थी पंजाब सरकार ने केंद्र में कोईला सप्लाई सुनिश्चित करने की अपील की CM चरणजी सिंग चन्दी ने कहा कि धान के सीजन में बिजली की खपत बढ़ी, कोईले की कमी चिंता का विशय उत्रप्रदेश में भी गहराया कोईले का संकट, बिजली उत्पादन का कम हुआ CM योगी आधितिनाथ ने प्रधान मंतिर नरन मोदी को पत्र लिख कर राज में कोईले की आपूर्ती सामान कराने और अत्रिक्त बिजली उत्पलब कराने का आगर है किया क्रूज ड्रक्स मामले में शारुक खान के बेटे आरेन खान समेट तीन लोगों की जमाना तरजी आज सेशन कोट में दायर हो सकती है शुक्रवार को लोवर कोट ने जमानत याचिका पर सुनवाई करने में असमर्थता आज़त दिखाई थी ABP News आप को रखे आगे